हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Diler Purvanchal. आपका हमारे चैनल में स्वागत है। यूपी के बाहुबली नेता विधायक राजा भैया की बहुत सी कहानियाँ और उनके बहुत से किस्से आप लोगों ने सुने होंगे, लेकिन आज हम राजा भैया का एक ऐसा शौक बताने जा रहे हैं जिसके बारे में बहुत से कम लोग जानते होंगे। राजा भैया उत्तर प्रदेश के बड़े नेताओं में गिने जाते हैं। वह प्रतापगढ़ कुंडा के महाराजा हैं। राजा भैया करोड़ों के मालिक हैं, लेकिन वह आज भी सिर्फ मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ खाना खाते हैं। इस पर बहुत से कम लोग विश्वास करते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि राजा भैया को मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ खाना बहुत पसंद है और यह इसके शौकीन हैं। राजा भैया मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ खाना आज भी खाते हैं। राजा भैया बताते हैं कि हम चाहे कुंडा में बनी बेंती कोठी हो या लखनऊ के सरकारी आवास, हमारा खाना सिर्फ मिट्टी के चूल्हे पर ही पकता है। राजा भैया ने कहा है कि मुझे सिर्फ उसी का स्वाद पसंद है। राजा भैया के करीबी डॉक्टर कैलाश नाथ ओझा बताते हैं कि लखनऊ में मिले सरकारी आवास में भी राजा भैया ने मिट्टी का चूल्हा बनवाया है, जहां पर रोटी से लेकर दाल सब्जी तक मिट्टी के चूल्हे पर ही बनता है। बाहुबली रघुराज प्रताप सिंह राजा भैया नॉन वेज के खास शौकीन हैं। इसके लिए उन्होंने स्पेशल मिट्टी के बर्तन भी बनवाए हैं जो मिट्टी के चूल्हे पर चढ़ते हैं। राजा भैया की यह बात लोग नहीं मानते हैं कि इतना करोड़पति का मालिक, करोड़ों के मालिक राजा भैया आज भी मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ खाना खाते होंगे, लेकिन राजा भैया हमेशा चाहे प्रतापगढ़ कुंडा में हो और चाहे लखनऊ के सरकारी आवास में, वो सिर्फ मिट्टी के चूल्हे पर बना हुआ ही खाना खाते हैं और उन्हें मिट्टी के चूल्हे का बना हुआ खाना बहुत ही पसंद है। ये राजा भैया का एक अलग ही शौक़ है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन ज़रूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए thank you.